हेलो दोस्तों, जय सिया राम। I hope आप कैसे हैं, हमेशा की तरह स्वस्थ मस्त एंड तंदुरुस्त होंगे। तो हैप्पी सावन। आज सावन का पहला सोमवार है, तो आज मैं वीडियो आप लोगों के सामने जो लेकर आई हूँ काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टेड है। और वीडियो कभी भी पूरा देखे, कभी भी स्किप करके या भगा भगा के नहीं देखे, नहीं तो आपको story समझ में नहीं आएगी। आज जो story है काफ़ी ज़्यादा horror है, काफ़ी ज़्यादा डरावनी है, तो story पूरा देखिएगा, स्किप करने की कोई ज़रूरत नहीं है। और ये बिल्कुल realstory है। ये मेरी नानी माँ ने मुझे सुनाया था। ये नानी माँ की मम्मी ने, नानी माँ की नानी ने, नानी ने जो है वो उनको बताई थी और ये रियल है। आज से करीब नब्बे अस्सी साल पुरानी story ये है। तो नानी माँ की मम्मी ने उनको, मेरी नानी माँ को सुनाया और फिर नानी माँ ने हम लोगों को सुनाती थी। तो बस ये मैं कहानी शुरू करती हूँ। और ये आज है सावन और सावन का है पहला सोमवार। तो ऐसे ही एक थी सबिता नाम की लड़की थी, उसकी शादी हुई थी और शादी का उसका पहला सोमवार था। और आप लोगों को पता है कि जो पहला सोमवार होता है हमारे हिंदू सनातन में, जो भी लेडीज़ की शादी हो जाती है, वो जो सावन आता है ना, पहला सावन, वो अपने मायका में करती है। क्योंकि पहला सावन जो होता है ना, वो अपने मायका में किया जाता है, ससुराल में नहीं किया जाता है। तो इसी तरह सबिता अपने ससुराल में थी, तीन चार महीने वो रही, उसके बाद वो अपने मायका आ गई। सावन करना था इसके लिए, वो ससुराल में नहीं रह सकती है, because हमारे हिंदू सनातन में नई नवेली दुल्हन सावन होता है ना, वो ससुराल में नहीं रहती है। कुछ कुछ ऐसा प्रॉब्लम रहता है जो रह जाती है, मगर ज़्यादातर लोग ससुराल में नहीं रहते हैं। और फिर राखी आते हैं तो रक्षाबंधन करके फिर वो ससुराल चले जाते हैं। तो ज़्यादातर फैमिली इसी तरह से होता है। तो फ्रेंड्स वीडियो को पूरा देखिएगा, स्किप कर करके बिल्कुल भी नहीं देखिएगा, ठीक है। तो आज की जो story है बहुत ज़्यादा horror है, बहुत ज़्यादा डरावना है। सविता अपने मायके गई हुई थी सावन मनाने। सावन बहुत ही अच्छे से उसका हो रहा था और I think तीन सोमवार उसने कर लिया था। फास्टिंग किया जाता है, पूरा फास्टिंग रहता है सोमवार के। तो उसकी नानी माँ का फ़ोन आया कि बेटा तुम मेरे घर आओ, क्योंकि यहाँ नई नई शादी हुई है तो तुम नहीं आई हो, तो तुम आ जाओ। तो उसकी मम्मी की थोड़ी तबीयत बिगड़ी हुई थी, तो सबिता बोली कि मम्मी मैं जाती हूँ, मासी बुला रही है, नानी बुला रही है, तो मैं जाती हूँ नानी माँ के घर। तो बोली ठीक है जाओ। सबिता को ऐसे भी नानी माँ के घर गए दस से पंद्रह साल हो चुके थे, तो उसको मन था, क्योंकि नानी उसकी अक्सर आ जाती थी मिलने के लिए घर पे, सबिता के घर पे। सबिता नानी घर जा नहीं पाती थी, क्योंकि जब यंग हुई उसके बाद क्या है ना कि पढ़ाई में रह गई, उसके बाद शादी भी आई ये वो उसका, तो वो ज़्यादातर नहीं जाती थी। तो वो अपने नानी के घर गई और भाई के साथ गई नानी के घर, और भाई के साथ जाने के साथ ही भाई उसको एक दो दिन वहाँ रुका, उसके बाद सबिता को छोड़ दिया नानी के पास और वो अपने घर चला गया। अब जब घर गया तो सबिता तो बहुत अच्छे से रह रही थी, नानी माँ से बहुत प्यार मिला, मासी भी थी, उसकी मामी थी, दो मामी थी, दोनों मामी बहुत प्यार करते थे।
एक दिन सविता ऐसे ही था, क्योंकि थोड़ा बहुत आम का सीज़न जो होता है ना रहता है, कोई कोई आम होता है ना वो जो रहते हैं पेड़ पे, तो आम के सीज़न तो ऐसे सावन के समय ख़त्म हो जाते हैं। मगर नानी माँ ने बोला कि फ़लाना मतलब पेड़ पे आम लगे हुए हैं, अभी तक पक्के पक गए हैं, तो बारिश शुरू हो जाएगा, इससे पहले मैं जाती हूँ तोड़ लेने। तो नानी माँ, मासी और सविता वो सब गए और उसकी मामी भी गई, चार लोग गए आम तोड़ने के लिए, क्योंकि आम का सीज़न अब ख़त्म हो रहा था, तो सोची कि जो पके हुए हैं वो तो बारिश में और ख़राब हो जाएंगे, इससे पहले हम लोग पेड़ से तोड़ लेते हैं। ये लोग आम का सीज़न, ये लोग आम तोड़ रहे थे। सडनली नानी माँ ने बोला कि देखो इतना जो ये जो दूरी है इससे आगे तुम लोग मत जाना। सविता को मेन बोला, उसकी मासी को, उसकी नानी, उसकी मामी को तो पता था कि क्या है सिचुएशन, मगर सविता को नहीं पता था, because वो बहुत दिन के बाद नानी के घर आई थी, तो सविता को पता नहीं था कि उसकी नानी के घर क्या प्रॉब्लम है, क्या होने वाली है। तो जब आम तोड़ रही थी तो उसके आगे जो एक बाउंड्री जैसा था, घेरा हुआ था, वो जो हम लोग आम का गाछी बोलते हैं, जो हमारे बिहारी होंगे उनको पता होगा, उसको गाछी, बगान, बगीचा ये सब बोला जाता है। तो गांव सब में होते हैं, तो उसमें घेरा रहता है, पगडंडी जैसा रहता है और रेड कलर का कपड़ा बंधा हुआ था करीब एक किलोमीटर तक। तो सविता ने बोला नानी माँ वो क्या बंधा हुआ है, कपड़ा है रेड कलर का, वो क्या है? तो नानी माँ ने बोला कि नहीं नहीं नहीं, उधर मत जाना, बिल्कुल मत जाना, उस रेड कलर के कपड़े को और जो बाउंड्री है उसको लांग के भी तुम मत जाना, ठीक है, अभी अभी शादी हुई है, नई नवेली हो, चलो घर, और जितना आम तोड़ना था तोड़ लिए। तो बोली ठीक है। फिर वो भी थोड़ा बहुत आम गिरे हुए थे, तो सविता ने सोचा चलो मैंने मैं भी उठा लेती हूँ ये। तो वो गई हुई बाउंड्री के पास ही आम दो तीन उठाने लगी। उसने पीछे मुड़ के नहीं देखा कि उसकी नानी माँ है, मासी है, क्योंकि वो लोग सब आम तोड़ने में मगन। तो फ्रेंड्स सविता ने तो पीछे मुड़ कर नहीं देखा कि उसकी नानी माँ कहाँ तक चली गई है आम तोड़ने के, आम तोड़ते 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 वो कहाँ तक चली गई है उसको पता नहीं चला। अब वो क्या है ना, उसको पीछे मुड़कर उसने नहीं देखा। वो आम जैसे ही उठा रही थी वैसे ही पीछे से आवाज़ आया, अरे सबिता बहुत देर कर रही हो, चलो जल्दी चलो। और ये आवाज़ बिल्कुल उसकी मामी की आवाज़ थी। सविता ने बोला अरे मामी आप इतना हल्ला क्यों करते हो, मैं आ रही हूँ ना, ऐसे बोली। तो जल्दी चलो, ऐसे आवाज़ आया उसको। उसके बाद आवाज़ आया तो बोली मामी आप इतना गुस्सा क्यों हो रहे हो। वो नीचे झुकी हुई थी क्योंकि उसको तो दिखाई दि, दिख, दिख नहीं रही थी ना। तो फिर आवाज़ बंद हो गई। तो जब जाने लगी बोली कि मामी गुस्सा हो जाएगी, नानी माँ भी गुस्सा हो जाएंगे, नानी नानी भी बोलने लगेगी मामी को कि, क्योंकि एक तरह से जिम्मेदारी होता है ना, नई नवेली दुल्हन है, नानी घर आई है, जवाब देना पड़ेगा, कुछ घटना घटेगा।
तो वो जाने लगी। जैसे ही आगे बढ़ी है तो फिर उसको आवाज़ आया, अरे सबिता सुन तो, मुझे साथ लेके तो जा, कहाँ जा रही हो, मुझे साथ तो लेके जा, मुझे क्यों छोड़ रही हो तुम। तो उसने बोला, मासी आप क्यों बोल रहे हो और इस तरह से क्यों बोल रहे हो, इस तरह से आवाज़ करके बोल रहे हो मासी, आप आओ मेरे साथ, आपको मैं क्यों छोड़ूंगी। ऐसे करके वो चली गई, आगे बढ़ी। फिर आवाज़ आया, सबिता रुक तो, मैंने बोला ना तुम्हें कि मुझे साथ लेकर जाओ, रुको जोड़ा जरा सा। बस सबिता रुक गई, पीछे मुड़कर देखने की ज़रूरत नहीं है, ऐसे उसकी मासी ने बोला। सबिता फिर स्टॉप हो गई। तो बोली चलो अब साथ में, क्या मैं तुम्हारा हाथ पकड़ूं? सबिता ने बोला। तो <laughs> ऐसे हंसी आई, ठीक है चलो, ऐसे उसकी मासी ने बोला। अब सबिता चल गई घर। उसकी मासी भी जब सबिता लौट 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 रही थी रास्ते में तो उसको लग रहा था कि उसके साथ कोई तो है ऐसा, मगर इधर उधर देखी तो कोई नहीं था, मगर ऐसा लग रहा था कि कोई तो है जो मेरे साथ साथ चल रहा है और मेरे हाथ पकड़ने की कोशिश कर रहा है। तो फिर घर आई, तो घर आई तो खाना वगैरह खाई, मामी भी थक गई थी, नानी भी थक गई, मासी भी थक गई थी, तो खाना वगैरह सब खा के सबिता ने थोड़ा सा खाना खाया, ज़्यादा नहीं खाया, क्योंकि सबिता का स्किन जो है ना काफ़ी ज़्यादा लाल पड़ गए थे और स्किन में आंखों के नीचे ये डार्क काले काले हो गए थे। तो नानी ने बोला कि तू ये दो तीन घंटे में क्यों इतनी काली पड़ गई, क्या वहाँ आम का तोड़ने गई थी जिसके कारण तू काली पड़ गई, क्या ऐसे करेगी तो तेरे हस्बैंड को मैं क्या जवाब दूंगी, तू काली पड़ गई। तो उसकी मासी ने उसका फेस पैक रेडी किया, फेस पैक लगाया। फेस पैक लगाने के साथ उसका आँख एकदम बड़ी बड़ी हो गई सबिता का, और फिर आँख ऐसे करके देखने लगी और फिर उसको बोलती है कि मैंने तुम्हें बोला था फेस पैक लगाने को, तुमने मुझे लगाया क्यों। उसकी मासी उसका आँख देखने लगी, देखने के साथ फिर वो चुप हो गई। तो फेस पैक वो पोंछ ली, धो ली। उसके बाद बोली मैं जा रही हूँ नहाने। जब वो बाथरूम में गई तो उसने बोला हल्दी और कुमकुम चाहिए मुझे नहाने के लिए। तो बोली हल्दी कुमकुम बना के दे दो। उसकी नानी माँ ने बोला, बोली इससे पहले तो सबिता दो दिन से आई हुई है, कभी हल्दी कुमकुम नहीं मांगी, आज हल्दी कुमकुम क्यों मांग रही है नहाने के लिए। तो ये घटना जो है ना फ्रेंड्स, ये बिहार की घटना है, बिहार के गांव का है घटना। तो ये मैंने शुरू में नहीं बताया, अभी बता रही हूँ। तो फिर वो हल्दी कुमकुम क्यों मांग रही है ऐसा उसकी मासी ने बोला, तो दे दी, दे दी। तो हल्दी कुमकुम से नहा ली। नहाने के बाद आई, फिर उसने साड़ी पहना लाल कलर का और इतने बड़े सा चांदला किया बिंदी की, इतने बड़े बिंदी, इतने बड़े बिंदी यहाँ पे किए। तो नानी माँ ने फिर बोला ये कैसे की हुई है, इतनी बड़ी बिंदी क्यों की हुई है, मुझे तो बहुत ज़्यादा ये लग रहा है। फिर भी उसने कुछ जवाब नहीं दिया क्योंकि बिंदी इतने बड़े थे। तो बोले पहली बार सबिता ने ऐसे किया है। तो फिर ये लोग फिर सोने सोने की तैयारी करने लगे। अब सोने की तैयारी करने लगे सो गई, सो तो नहीं रही थी, इधर उधर ऐसे कचमच कचमच कर रही थी। उसकी नानी को तो शक हो रहा था क्योंकि उसको लग रहा था कुछ तो गड़बड़ ज़रूर है। मगर वो जब सोई, यकीनन फ्रेंड वो जब सोई, रात के बारह बजे उसकी आंखें खुली, दरवाजे पे कोई खड़ा था, ठाक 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 आवाज़ आ रही थी। उसकी नानी माँ ने बोला, इतनी रात गए कौन आया है? और उसकी मासी और मामी सोई थी और सबिता बैठी हुई थी, लाल साड़ी पहनी वैसे ही बैठी हुई थी। नानी ने बोला, सबिता तू बैठी क्यों हुई है? फिर उस सबिता ने ऐसे मुंह देखा नानी माँ को और देखने के साथ फिर बोला कि आँख लाल लाल बड़े बड़े। फिर उसने कुछ जवाब नहीं दिया। फिर उसकी नानी माँ को शक हुआ तो बोली, तू बैठी क्यों हुई है, दरवाजे पे कोई है, तू जाएगी या मैं जाऊँगा जाऊँगी? कोई नहीं है यहाँ पे, तुम सो जाओ, नहीं तो तुम भी मारी जाओगी। फिर ऐसी आवाज़ सुनकर उसकी नानी का होश उड़ गया और होश उड़ गया, बोले तुम क्या कर रही। फिर मिर्चा जो होता है ना, बहुत सारी लाल मिर्ची लेकर आई और उसको जलाई। लाल मिर्ची को जलाने के साथ सविता पटाख से नीचे गिर गई। अब वो नीचे गिरी, उसको हो, बेहोश हो गई। मासी और सब उठी और फिर लाल मिर्ची पूरे घर में छिड़काव किया और उसकी नानी को समझते देर न लगी, हो ना हो सबिता आम चुनने गई थी और उस लाल बाउंड्री जो कपड़े थे ना उसके आगे वो चली गई, पैर रख दी। और नई नवेली लड़की है, शादीशुदा है, तो इसको अटैक हो गया। तो ये लोग रात तो कैसे तैसे बीत गई। उसके बाद सुबह हुआ तो भगत जी को बुलाया गया। सबिता की हरकतें बिल्कुल अजीब थी, अजीब क्या बोलूँ मैं फ्रेंड्स, बहुत ही अजीब थी। मटन मच्छी मांग रही थी, मुझे दो खाने को, मुझे हड्डी चाहिए, मुझे ये चाहिए, मैं इसे छोड़ूंगी नहीं जिंदा। सडनली वो दीवार पे चलने लगती थी, सडनली वो कहीं मतलब गजब तरीका का था। वो जो रूम जिसमें सबिता थी वो रूम से सब हट गए थे क्योंकि सबको बहुत ज़्यादा डर लग रहा था। और आवाज़ भी उसकी बिल्कुल अलग थी, मुझे भूख लगी है, मुझे खाना दो, मैं खाना खाना चाहती हूँ और बहुत सारा खाऊंगी, मटन मच्छी सब मुझे चाहिए। ऐसे ऐसे आवाज़ आते थे उसके और बिल्कुल आवाज़ चेंज थे। तो वो तो काफ़ी ज़्यादा उसकी नानी माँ डर गई। फिर उसी गांव में एक भगत जी थे जो इलाज वगैरह करते थे सबका। तो भगत आए, तो जब आए ना तो फिर भगत आए, जैसे ही रूम में कदम रखे तो वो बोले, अरे बाप रे, ये तो एक नहीं तीन तीन पिचासनी है। और पिचासनी उसको कब्जे में की हुई थी। सविता को इतना ज़्यादा डैमेज कर रही थी, अंदर अंदर खोखली पूरी काली पड़ गई थी और उस पूरी तरह से एकदम ऐसा लग रहा था कि उसका ब्लड जो है ना चूस रही है। तो भगत जी ने बोला कि इसने वो लाल कपड़े का बाउंड्री है उसको लांग ही नहीं, ऊपर से इसने परमिशन भी दे दिया। इससे पूछा गया कि तुम आ, मैं तुम्हारे साथ आना चाहती हूँ, क्या मुझे आने दोगी? तो इसने जवाब दिया हाँ आ जाओ मेरे साथ। तो इसने तो दो दो बार जवाब दिया, तो इसलिए इसके साथ तीन आई है। अगर ये जितनी बार जवाब देती उतनी बार उतने पिचासनी आते। ऐसा सुनते ही उसकी नानी माँ डर के मारे हालत ख़राब। अब हर हालत ख़राब हो गई, उसके बाद उनको होश नहीं आया, ठिकाना नहीं आया। वो बोले अब करे तो क्या करे, क्योंकि ये तो बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो गया है, क्या करे भगत जी, क्या करे क्या करे, ऐसे कर रहे थे। उनको रस्सी से बांध दिया गया, बहुत गजीब कर रही थी हरकतें। उसके बाद उसने बोला कि देखो अभी अभी तो थोड़े देर में अभी सोमवार आने वाली है, तो सोमवार के दिन हम लोग ये उपाय करेंगे दो दिन के बाद, क्योंकि आज है शुक्रवार, भगत जी ने बोला। फिर नानी माँ ने बोला कि ठीक है, आज शुक्रवार है, दो दिन तक इसको मैं झेलती हूँ। अब वो क्या है ना कि अब रात में कैसे सोए, एक रात ऐसे ही बच्चे मतलब संडे का दिन था, सोमवार कल उसका उपाय होने वाला था। बस सडनली वो कैसे न कैसे खुल गई और खुल के सविता बाहर चली गई और बाहर उसके मुर्गी थे, मुर्गी पाली हुई थी नानी। दो मुर्गी को उसने कच्चा चबा के खा लिया, दो मुर्गी उसने कच्चा चबा के खा लिया और पूरा ब्लड ब्लड था। उसके बाद नानी आई, देखी तो उसका हालत ख़राब। अब पे कैसे कल गुजारा, मतलब कल कल तो दिन ही लोग को भारी पड़ रहा था। इसकी मासी मामी सब डरे हुए थे और इसकी हालत बहुत ही ख़राब हो चली थी। मम्मी को भी फ़ोन नहीं किया गया था क्योंकि नानी नहीं चाहती थी कि मेरी बेटी ज़्यादा परेशान हो। भगत जी आए, उसके साथ चार भगत और आए और चार भगत आने के साथ उनको बताए उपाय। उनको काले कपड़े में बांध दिया गया और काला वस्त्र पहना दिया गया और फिर वो जो पिशाचनी थी उसका मंत्रों से उसका किया गया और उसी जगह पे ले जाया गया जहाँ से वो आई थी। और उसी आम का बगीचा था, वहाँ पे इसको ज़बरदस्ती पकड़ के सब चार लोग ले गए। गांव वाले भी इकट्ठा हो चुके थे। अब गांव वाले ने इकट्ठा होकर देख रहे थे ये नज़ारा। उसके बाद एक बंधन से बांध दिया गया कि उसी में वो सविता रहेगी ताकि ये बाहर ना जाए पिचासनी और किसी के बदन पे हावी ना हो। उसके बाद नानी माँ का तो रो रो के बुरा हाल था। सविता को फिर बोला गया कि तुम यहीं रहो और उस पिचासनी को फिर उपाय किया गया और एक लोटा टाइप का था, उसमें फिर मंत्रों से छिड़काव करके गंगा जल से पूरे नहलाया गया सविता को और मंत्रों से छिड़काव करके उसमें आत्माएं को भगत जी ने डाला। आत्मा डालने के साथ ही वो पूरी तरह से वो जो लोटा था ना, वो लाल टाइप का दिखने लगा। उसके बाद उसमें उन्हें नींबू और ये सब डाल के उस लोटे को बंद कर दिया गया। अब उस लोटे को फ्रेंड्स बंद कर दिया गया। उस तो फ्रेंड्स उस लोटे को बंद कर दिया गया। अब उस लोटे को बंद कर दिया, लोटा ऐसे ऐसे हिल रहा था, हिल रहा था, हिल रहा था। तो भगत जी ने बोला कि इसको तो पहले उस पार ले जाना है मुझे। भगत जी ने उस पार ले गए और उस पार जो था ना एक मतलब बहुत ज़्यादा क्या है ना कि उस आम के बगीचे में आत्माएँ रहती थी और वो बंधन बंधा हुआ था पूरा बगीचा, क्योंकि वो कब्रिस्तान था और सडनली वहाँ पे चार पांच आम के पेड़ भी हो गए थे। तो जिस कारण से लोगों को मना कर दिया गया था कि इस कब्रिस्तान में मत जाना। और सौभाग्य देखिए या दुर्भाग्य देखिए, उसकी नानी माँ का बगीचा उसी के पास में था, तो बेचारी कर भी क्या सकती थी, मजबूरी था। तो उस लोटा को फिर अंदर खड्डा खोना गया करीब चार से पाँच फीट तक नीचे। उसके बाद उसको गाड़ा गया और बहुत सारे मंत्र, नींबू, मिर्ची जो भी उपाय होता है उस गड्ढे के अंदर डाले बाबा जी ने और उस गड्ढे को डाल के फिर बंद कर दिया गया। जब जैसे ही बंद हुआ वैसे सविता को होश आया और बिल्कुल ठीक हो चुकी थी, मगर उसको होश आया तो इधर उधर देखी, फिर वो बोली कि मैं यहाँ कैसे आ गई, मैं तो घर पे थी, आम खा रही थी और मैं यहाँ कैसे, बिकॉज उसको दो तीन दिन क्या हुआ उसे कुछ पता नहीं था। तो फिर नानी माँ ने इसको भगत जी के साथ फिर ये लोग घर आए। घर में मंत्रों से छिड़काव किया गया। उसके बाद गंगा जल से फिर से सविता को नहलाया गया। नहलाने के साथ उसको जंतर दिया गया, वो ब्लैक कलर का एक जंतर होता है वो दिया गया, भभूत खिलाया गया, तो उसको बहुत अच्छा लगा। और बेचारी बहुत दिन से भूखी थी, चार पाँच दिन से खाना नहीं खाया था। और आप सोच सकते हो फ्रेंड्स, सविता कभी भी नॉनवेज नहीं खाती थी और उसने कच्चा मुर्गा खाया, चबा चबा के खाया। उस बेचारी को उल्टी हुआ, बहुत ज़्यादा वोमिटिंग हुआ और क्योंकि वो आत्माएं निकल चुकी थी तो उसका बदन अब शुद्ध हो चुका था, वो रियल जो थी वही हो थी, तो उसकी आत्मा बिल्कुल निकल चुकी थी, जो खराब आत्मा होती है वो। फिर सविता को अच्छा से खाना खिलाया गया, उल्टियाँ हुई उसको, उसके बाद उसको डॉक्टर से भी दिखाया गया, उसका चेकअप वगैरह हुआ अच्छे तरीक़ों से। एक या दो दिन मुश्किल से रही होगी। सविता के पापा को फ़ोन की नानी माँ कि सविता थोड़ा बीमार है, ले जाओ ले जाओ करके। तो फिर उसके पापा आए, उसकी मम्मी आए, फिर उस बेचारी को उसके घर ले गए। और इसके बाद से क्योंकि गांव वाले को पता था कि उस साइड क्या है, तो कोई लोग तो जाते नहीं थे, मगर ये नहीं थी, अनजान थी, जिसके कारण वो चली गई और जाने के साथ उसके साथ ये प्रॉब्लम हुई। तो यही कहता है कि अनजान जब हो तो आपको नहीं जाना चाहिए, जब बड़े बुजुर्ग मना करे तो समझना चाहिए। उस बेचारी का भी कोई गलती नहीं था, क्योंकि उसकी नानी और उसकी मासी का आवाज़ और उसकी मामी का आवाज़ लेकर वो आत्माएं बोल रही थी, तो उस बेचारी को कोई दिक्कत, मतलब वो तो समझी कि वो तो मेरी नानी है, नहीं मासी है और मेरी मामी है, तो मैं ऑर्डर देती हूँ, चलो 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 कर रही थी।
इसके लिए वो काफ़ी ज़्यादा, वो सविता को तो कुछ घटना याद है, कुछ नहीं था, फिर भी उसको पूरी तरह से कहानी उसकी नानी माँ ने उसको नहीं बताया था, क्योंकि अगर बताने के साथ वो काफ़ी ज़्यादा डर जाती। अब सावन ख़त्म हुए तो फिर भादों में, मतलब सावन में रक्षाबंधन अपने भाई को बांधी और उसके बाद फिर एक दो दिन के बाद मम्मी के घर से फिर वो अपने ससुराल चली गई। ससुराल जाने के साथ काफ़ी ज़्यादा खुश, आज सविता बहुत ज़्यादा खुश है, फैमिली भी खुश है। और ये story जो है मेरी नानी माँ सुनाई है, और ऐसे ही बहुत सारी story है मेरे पास, मतलब मेरे जो माइंड में है ना इकट्ठा भरा हुआ है। आ, मेरी मम्मी भी मेरी कहानी सुनाती थी, मेरी नानी माँ, मेरी दादी माँ तो बहुत छोटे में दादी गुजर गई, बट मेरी नानी माँ अभी तक थी। मैं यंग थी, काफ़ी यंग थी तब मेरी नानी गई, तो हम लोग को नानी माँ हमेशा story सुनाती थी और जो story सुनाती थी, जो उसके साथ होता था ना फ्रेंड्स, वही वो हम लोगों को बताती थी। तो मैं जो ये चैनल्स खोली हूँ ना, तो जिस कारण से मेरे जो मन में है, जो मेरे story जमे हुए हैं, इकट्ठे पड़े हुए हैं, मैं सोच रही हूँ पब्लिक को, अपने यूट्यूब फैमिली को मैं सुनाऊँ और बताऊँ कि क्या-क्या होता है, पॉजिटिव है निगेटिव आत्माएँ होती है, ये मानना चाहिए, ठीक है। अगर आपके घर में कुछ निगेटिव प्रॉब्लम है, पॉजिटिव नहीं हो रहा है, तो एक भरा हुआ ग्लास लो और भरा हुआ ग्लास में उसमें नींबू डालें, और अगर वो नींबू ऊपर तैर रहा है तो इसका मतलब है कि आपका घर सुरक्षित है। अगर वो नींबू अंदर बैठ गया है तो समझो कि आपके घर में नकारात्मक तत्व है। तो ऐसा ध्यान रखें और स्वस्थ रहे, मस्त रहे, फैमिली को भी स्वस्थ रखें, अपने आप को भी मस्त रखें। और मिलती हूँ new video, new story, new कहानी के साथ आप लोगों से। वीडियो अच्छा लगा होगा तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब, बेल आइकन की जो घंटी है उसको ऑल पे प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you. जय सिया राम, जय जय सिया राम।